Hello and welcome friends, मैं हूं Aakash और आप देख रहे हो Learnex, जहां आप सीखते हो English through Hindi. Welcome to one more English lesson. और आज के इस English lesson में हम सीखेंगे 50 English words जिनकी pronunciation में अक्सर गलती होती है। और ये इजी words है, हम इन words को अक्सर हमारी रेगुलर एवरीडे कॉन्वर्सेशन में यूज करते हैं, पर फिर भी इनमें pronunciation mistakes होती है। तो आज इन्हीं pronunciation mistakes को हम सुधारेंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि मेरा एक भी वीडियो आपसे मिस ना हो। इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए ताकि यूट्यूब इस वीडियो को बहुत सारे इंग्लिश लर्नर्स को रेकमेंड कर पाए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेसन की। तो दोस्तों आज हम सीखेंगे everyday easy words that are often mispronounced और ये है पार्ट वन इस लेसन का। इस लेसन में हम कवर करेंगे करीब करीब 25 एवरीडे English word जिनकी pronunciation में अक्सर गलती होती है। चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले वर्ड के साथ। इसे आप प्रोनाउंस कैसे करेंगे, इंक्वायर या एनक्वायर? दोस्तों इसकी pronunciation है एनक्वायर, एनक्वायर। इसमें हम आर प्रोनाउंस नहीं करते और ये शुरुआत इसकी होती है एन से, एनक्वायर। सेकेंड वर्ड है इनक्वायर, इनक्वायर। इसकी pronunciation है इनक्वायर, आर हम प्रोनाउंस नहीं करते, इनक्वायर। एंड में एक अ साउंड आता है, इनक्वायर, एनक्वायर। अभी आप कहोगे इन दोनों की pronunciation में डिफरेंस क्या है? बहुत ही स्लाइट डिफरेंस है और ये समझना बहुत जरूरी है। सबसे पहला जो वर्ड है वो है एनक्वायर। इसका मतलब है जानकारी हासिल करना, इंफॉर्मेशन पाना। आप इंक्वायरी करते हो कोर्सेज के बारे में, किसी और चीज के बारे में आप एनक्वायर करते हो, तब आप यूज करोगे एनक्वायर। और इंक्वायरी से आता है इंक्वायर, मतलब इन्वेस्टिगेशन करना जो जनरली पुलिस करती है, इंक्वायरी करती है, और वहीं से आता है इंक्वायर। मैंने अक्सर देखा है कि लोग कहते हैं कि I want to inquire about your courses. गलत है, it should be enquire about the courses. N से शुरू होगा। ये स्लाइट डिफरेंस है, ध्यान रखना बहुत जरूरी है क्योंकि अक्सर गलती होती है। चलिए देखते हैं थर्ड वर्ड, क्या कहेंगे इसे? एग्जीक्यूटिव। मेरे ख्याल से आज तक आप एग्जीक्यूटिव ही कहते आए हैं। दोस्तों इसकी सही pronunciation है एक, जे, जे पे स्ट्रेस आता है, के टिव, executive. One more time, executive, right. अभी हम काम करते हैं, इन तीनों words को लेकर एक सेंटेंस बनाते हैं।
The executive called the company and enquired या फिर इंक्वायर्ड अबाउट द वैकेंसी. क्या आएगा यहां पर? मैंने आपको बताया था कि हम जब इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तब हम इंक्वायर यूज करते हैं, जब इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन होता है तो इंक्वायर यूज करते हैं। आप मुझे कमेंट्स में लिख कर बताइए कि ब्लैंक में क्या आएगा। The executive called the company and dash about the vacancy. Enquire आएगा या इंक्वायर आएगा, या आप मुझे कमेंट्स में लिखकर बताइए। चलिए बढ़ते हैं आगे। फोर्थ वर्ड है अक्रॉस। दोस्तों इसकी pronunciation है अक्रॉस, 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 अक्रॉस। चलिए देखते हैं नेक्स्ट वर्ड क्या कहेंगे। It is accessory. Accessory. Generally phone हम खरीदते हैं तो उसका चार्जर, ईयर प्लग्स, ये क्या है? एक्सेसरीज है। So it is accessory, right. Next word देखते हैं। आप कहोगे बहुत सिंपल है, पर प्रोनाउंस कैसे करेंगे? दोस्तों इसकी सही pronunciation है आस्क। ये इसकी गलत pronunciation है दोस्तों, हम आस्क नहीं कहते, it is ask. Ask. Difference देखिए, आस्क, एस्क, एस्क, जैसी स्पेलिंग है वैसी इसकी pronunciation है एस्क। चलिए इन तीनों words को मिलकर एक सेंटेंस बनाते हैं। Ask anyone across the street about the new accessory store. मतलब सड़क के उस पार जाओ और किसी को भी पूछो कि नया एक्सेसरी स्टोर कहां पर है। अभी आपका काम है कि आप इन तीन words को यूज करके एक सेंटेंस कमेंट्स में लिखिए ताकि इन words को यूज करने की आपकी प्रैक्टिस हो सके और ये words आपको याद भी रह सके। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे सेवेंथ वर्ड की तरफ, और सेवेंथ वर्ड है एथलीट। इसकी pronunciation है एथलीट, एथलीट। जो इसमें एक डबल ई साउंड आता है, हम थोड़ा सा स्ट्रेच करके बोलते हैं एथलीट। एट्थ है क्लोथ्स। I am sure काफी लोग इसे mispronounce करते हैं, इसकी सही pronunciation है क्लोथ्स। एंड में साउंड आता है, स नहीं आता है। It's clothes, clothes. Say it with me, clothes. इस वर्ड को कैसे प्रोनाउंस करेंगे? मेरे ख्याल से आपने ये वर्ड सुना होगा। ये कोई एक बिजनेसमैन हो सकता है, एक सेल्फ एम्प्लॉयड इंसान हो सकता है, उसे हम कहते हैं एंटरप्रेन्योर। एंटरप्रेन्योर क्या कहेंगे? एंटरप्रेन्योर। काफी लोग इसे एंटरप्रेन्योर भी कहते हैं और वो गलत नहीं है, वो भी सही है, बट कॉमनली यूज्ड है एंटरप्रेन्योर, एंटरप्रेन्योर। चलिए इन तीन words को लेकर एक सेंटेंस बनाते हैं।
The athlete turned into an entrepreneur and started his clothes brand. एक एथलीट, स्पोर्ट्समैन, वो एक बिजनेसमैन बन गया, एंटरप्रेन्योर बन गया और उसने अपना नया क्लोथिंग ब्रांड शुरू किया है। कितने सारे लोग हैं, जैसे विराट कोहली का अपना खुद का क्लोथिंग ब्रांड है, सचिन तेंदुलकर है पर वो क्रिकेट इक्विपमेंट्स का ब्रांड है। तो काफ़ी सारे ऐसे, अ, स्पोर्ट्स स्टार्स हैं जिन्होंने अपना ब्रांड बनाया है, क्लोथिंग ब्रांड बनाया है। चलिए बढ़ते हैं टेंथ वर्ड की तरफ। बहुत ही सिंपल वर्ड है, कैसे प्रोनाउंस करेंगे? इट इज लाइब्रेरी, लाइब्रेरी नहीं है, लाइब्रेरी, लाइब्रेरी। यहां पे रेयर, रेयर याद रखिए, library, library and not library. Tenth है, सिंगल होता है वुमन, बट उसी का प्लूरल फॉर्म होता है विमेन एंड नॉट वुमन या women, right? It is women, it is women. Next है केओस। इसका मतलब होता है भगदड़ मचना और इसकी pronunciation है केओस, केओस। जैसे कहते हैं ना भगदड़ मच गई, केओस। जैसे आज की तारीख में कोरोना वायरस की वजह से ऑक्सीजन की कमी होने की वजह से सब जगह केओस है, राइट? इट्स केओस। तो चलिए इन तीनों words को मिलाकर एक सेंटेंस बनाते हैं। The women created a chaos at the library and were thrown out. उन औरतों ने काफी गड़बड़ की लाइब्रेरी, काफी शोर मचाया, तो उनको क्या किया, बाहर निकाला गया लाइब्रेरी से। मैं उम्मीद करता हूं कि आप भी सेंटेंसेस बना रहे हो और कमेंट्स में लिख रहे हो ताकि आपको इन words को यूज करने की प्रैक्टिस हो सके। चलिए बढ़ते हैं हमारे थर्टींथ वर्ड की तरफ, जो है इंफ्रास्ट्रक्चर। यहां पर भी हम आर को प्रोनाउंस नहीं करते हैं। इट इज इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब ब्रिजेस, मेट्रो रेल, ये क्या है, देश का इंफ्रास्ट्रक्चर है। नेक्स्ट वर्ड है, इसमें हमेशा गलती होती है, ये क्लासिक मिस्टेक है, वेजिटेबल। दोस्तों हम इसे वेजिटेबल नहीं कहते हैं, बहुत ही सिंपल pronunciation है वेजिटेबल। सिर्फ वेज बोलो, table, vegetable and not vegetable, vegetable. हाँ, स्लैंग लैंग्वेज में हम कहते हैं वेजीज, राइट, बट तो स्लैंग लैंग्वेज है, इसकी pronunciation है वेजिटेबल, वेजिटेबल। इस चीज का ध्यान रखिए। फिफ्टींथ है, क्या कहेंगे, डेवलप, डेवलप। इसकी सही pronunciation है D well up, develop and not develop. See the difference, develop, develop and develop is the right pronunciation. Stress यहां पर आता है। सेंटेंस बनाते हैं तीनों words को लेकर। We need to develop infrastructure to grow organic vegetables. We need to develop infrastructure to grow organic vegetables.
आपकी बारी है, सेंटेंस बनाइए, इन तीनों वर्ड्स को लेकर एक सेंटेंस बनाइए और मैं जैसे वर्ड्स बोलते जा रहा हूं आप कोशिश कीजिए इन्हें रिपीट करने की ताकि आप सही प्रोनाउंसिएशंस सीख पाओ। चलिए बढ़ते हैं हमारे सिक्सटींथ वर्ड की तरफ और सिक्सटींथ वर्ड है, आप कहोगे इसमें क्या बड़ी बात है, फिगर है ये। दोस्तों इसकी सही pronunciation है fig figure and not figure. हम आर प्रोनाउंस नहीं करते, it's figure, figure, fig a, fig a, figure. Next word है, आप कहोगे ये तो बहुत ही सिंपल है, एक्सक्यूज। एक्सक्यूज गलत pronunciation है, इसकी सही pronunciation है एक्सक्यूज, नॉट एक, इक, it's excuse, excuse, इक, एक्सक्यूज। काफी कॉमन वर्ड है, रोज यूज हम करते हैं, इसकी pronunciation पे ध्यान दीजिए। नेक्स्ट है कंपैरिजन, सही pronunciation है, हम कहते हैं कंपेयर रीजन एंड नॉट सन। काफी लोग इसे कंपैरिजन, कंपैरिजन कहते हैं। The right pronunciation is comparison. ज साउंड आता है एंड में, जो स है यहां पर ज का साउंड लेता है, comparison. What's your excuse for lower sales figures in comparison to last month? अब आपकी बारी है, जल्दी से एक सेंटेंस लिखिए इन तीनों वर्ड्स को यूज करके। बढ़ते हैं हमारे नाइनटीन्थ वर्ड की तरफ, हार्ट, दिल जिसे हम कहते हैं। इसकी pronunciation है हार्ट एंड नॉट हार्ट, या ट पे एंड में ट आता है, बट जो आर है इस वर्ड में ये साइलेंट है, right? It's heart, heart. R बहुत ही स्लाइट आता है, नहीं सुनने के बराबर आता है, इट्स हार्ट। ट्वेंटियथ है picture. Again we don't pronounce the R और इसकी सही pronunciation है picture. It's picture and not picture. Picture, picture. I want to take some pictures and not pictures. दोस्तों नेक्स्ट है टिकलिश। सुना है ये वर्ड कभी? टिकलिश। टिकलिश का मतलब होता है गुदगुदी होना या गुदगुनी, गुदगुदी महसूस होना। टिकलिश, इसकी pronunciation है टिकलिश। ये काफी सिंपल pronunciation है। चलिए एक सेंटेंस बनाते हैं। When I picture you in my heart, I feel ticklish. काफी रोमांटिक सेंटेंस है, व्हाट्सएप मैसेजेस में काफी काम आएगा। When I picture you in my heart, I feel ticklish. जब भी मैं तुम्हारी एक छवि बनाता हूं मेरे दिल में, मेरे को बस एक गुदगुदी सी महसूस होती है। काफी अच्छा सेंटेंस है, व्हाट्सएप पे जरूर यूज कीजिए। नेक्स्ट है ट्रुथ। क्या कहेंगे? ट्रुथ बहुत सिंपल pronunciation है। आपको पता है ट्रू मतलब सही, उसके आगे थ, थ, Truth, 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 that's all. It's not truth, truth नहीं है ये, truth, it's truth, truth. Position, इसकी सही pronunciation है प एंड नॉट पो, क्योंकि स्पेलिंग में पो है तो हम पो नहीं कहेंगे, हम कहते हैं प जी शन, position, right? It is position. Next है potential. No, again it is potential, it is p. Again we don't say O, it is p, it's potential. Repeat after me, potential. The truth is I've reached this position in the company because of my potential. Try and repeat the sentence after me. The truth is I've reached this position in the company because of my potential. चलिए जल्दी से एक सेंटेंस लिखिए कमेंट्स में। और आज का हमारा लास्ट वर्ड है आंसर या आंसर। ये है answer. Again we don't pronounce the R at the end of the word. It is answer, answer, not answer, answer. The answer to your question is keep practicing English. आप में से कई लोगों ने मुझसे पूछा कि English कैसे इंप्रूव होगी। The answer to your question is keep practicing English. तो दोस्तों ये थे आज के 25 बहुत ही सुपर इजी English words जो अक्सर हम कॉन्वर्सेशन में यूज करते हैं पर pronunciation में गलती होती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आज आपने कई सारे words की pronunciation सुधारी होगी। ये था इस लेसन का पार्ट 1। मैं आपसे जल्द मिलूंगा इस लेसन के पार्ट 2 के साथ, जहां पर हम और 25 English words देखेंगे। तब तक as usual keep learning, keep practicing English and take care. और हां, वीडियो को लाइक करना मत भूलना। बाय।